नमस्कार, आप सभी का filmy vrittant पर स्वागत है। हिंदी सिनेमा जगत में Amjad Khan का महत्वपूर्ण स्थान है। वर्ष 1975 में आई शोले में Gabbar Singh का किरदार निभाकर वह अमर हो गए थे। उनके द्वारा शोले में बोले गए एक एक संवाद आज भी लोगों के जुबान पर है।
कितने आदमी थे? अरे ओ सांभा, कितना इनाम रखे हैं सरकार हम पर? यहाँ से पचास पचास कोस दूर गांव में जब बच्चा रात को रोता है तो माँ कहती है, बेटे सो जा, सो जा, नहीं तो Gabbar Singh आ जाएगा। अरे ओ सांभा, उठा तो जरा बंदूक और लगा निशाना इस कुत्ते पर।
ये हाथ हमको दे ठाकुर।
अमजद साहब ने 41 वर्ष के अपने लंबे फिल्मी करियर में सवा सौ से अधिक फिल्मों में हर तरह के किरदार निभाए थे।
तेरा अल्लाह बेली, तेरा मौला बेली।
ऐसा तराना झूम के गाऊं, संग संग दुनिया झूमे।
अगर वो जान से जाएगा तो तू माल और जान दोनों से जाएगा।
laila o laila लैला, ऐसी तू लैला।
मुझे आपकी शर्त मंजूर है।
Kaalia की कमजोरी तलाश करो, उसकी कमजोरी हमारी ताकत है।
वर्ष उन्नीस सौ इक्यावन में आई फिल्म नाजनीन में बतौर बाल कलाकार अपने करियर की शुरुआत करने वाले अमजद साहब ने शोले, Laawaris, Mr. Natwarlal, नसीब, Chameli Ki Shaadi, Qurbani, Muqaddar Ka Sikandar, याराना, परवरिश, Kaalia जैसी अनेकों शानदार फिल्मों में अपने अभिनय का जलवा बिखेरने वाले अमजद साहब एक महान अभिनेता तो थे ही, लेकिन आप लोगों को जानकर हैरानी होगी कि वह कुछ स्तर के गायक भी थे। उन्होंने अपने जीवन काल में कई गीत गाए थे। उन्हीं में से आज हम एक गीत को प्रस्तुत करेंगे, तो चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन अवश्य दबा दें और वीडियो के अंत तक बने रहें। वर्ष 1977 में आई Suresh Jindal के द्वारा निर्मित तथा महान निर्देशक Satyajit Ray के द्वारा निर्देशित एक फिल्म आई थी Shatranj ke khiladi, जो मुंशी प्रेमचंद्र के एक कहानी पर आधारित थी और जिसमें sanjeev kumar, Amjad Khan, shabana azmi, Saeed Jaffrey इत्यादि ने अभिनय किया था। कई पुरस्कार अपने नाम करने वाली इस फिल्म में कुल 5 गीत रखे गए थे, जिसमें से एक गीत को बिंदादीन महाराज ने और 2 गीतों को वाजिद अली शाह ने लिखा था एवं 2 पारंपरिक गीत थे तथा संगीतबद्ध birju महाराज और reba मुहरी ने किया था। उन्हीं में से वाजिद अली शाह का लिखा तथा reba मुहरी का संगीतबद्ध किया हुआ एक गीत अमजद साहब ने भी गाया था, जिसके बोल थे तड़प तड़प कर सगरी रैन गुजारी। शास्त्रीय संगीत पर आधारित इस गीत को जब अमजद साहब को गाने को कहा गया तो वह पहले संकोच में थे, क्योंकि गीत आसान नहीं था और इससे पहले उन्होंने कभी गाया भी नहीं था। हालांकि समझाने के बाद वह गीत गाने के लिए सहमत हो गए और उन्होंने गीत को कमाल का गाया। हालांकि गीत की अवधि ज़्यादा नहीं है, लगभग डेढ़ मिनट का गीत है, लेकिन अमजद साहब ने बहुत ही बेहतरीन गाया था। आइए गीत के कुछ झलकियों का आनंद लेते हैं।
तरप तरप सगरी रैन गुजरी, कौन देश गयो सावरिया। तुमरे घोड़न मोरे द्वार से जो निक से सुध भूल गए मैं बावरिया। कौन देश गयो सावरिया, उबल आए अखियाँ।
वास्तव में अमजद साहब ने गीत को कमाल का गाया है, जिसकी जितनी तारीफ की जाए उतनी कम है, क्योंकि एक अनाधिकारिक गायक के लिए इस तरह का गीत गाना आसान नहीं था, लेकिन अमजद साहब ने बखूबी गाया है। इसके अलावा भी उन्होंने अन्य कई गीत गाए थे, जिनको हम आने वाले समय में प्रस्तुत करने की कोशिश करेंगे। यदि इस गीत का पूरा आनंद लेना चाहते हैं तो हम डिस्क्रिप्शन में लिंक दे देंगे, देख और सुन सकते हैं। मित्रों, आप लोगों को अमजद साहब का गाया हुआ गीत कैसा लगा कमेंट सेक्शन में ज़रूर बताएं। कृपया वीडियो को लाइक और शेयर करें और चैनल को सब्सक्राइब करना बिल्कुल ना भूलें। जय हिंद, धन्यवाद।